सब्सक्राइब करें studywithprofessionalclasses को और प्रेस करें bell icon for new updated videos के लिए।
Hello everyone, welcome to my channel studywithprofessionalclasses. So friends, हम यूनिट वन की फाइव बुलेट कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप उनको प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो आज जो हम करेंगे वो है यूनिट वन की बुलेट सिक्स, जिसमें हमारे regional economic levels, EU plus ASEAN, SAARC, NAFTA, ये सारे टॉपिक को हम कवर करेंगे। सो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स से शेयर करना ना भूलें। आप हमें Telegram group, Facebook page, Instagram पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। तो देखो, ये है ugc net commerce का सिलेबस, जिसमें हम यूनिट वन की bullet one, bullet two, bullet three, bullet four and bullet five ये कंप्लीट कर चुके हैं। जो आज हम करेंगे वो है bullet six. Bullet six, regional economic integration, level of regional economic integration, regional trade agreement और EU, ASEAN, SAARC, NAFTA, USMCA, ये सभी टॉपिक को हम कवर करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर regional economic integration and level of regional economic integration, trade creation and diversion effects. तो रीजनल इकोनॉमिक इंटीग्रेशन बेसिकली होता क्या है, ठीक है। अब यहाँ पर जो रीजनल इकोनॉमिक एंड इंटीग्रेशन, यहाँ पर तीन वर्ड्स हैं और तीनों का क्या मीनिंग है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं रीजनल की। तो रीजनल का मीनिंग होता है एक पर्टिकुलर एरिया या क्षेत्र, ठीक है। एक क्षेत्र की बात करेंगे, एक एरिया की बात करेंगे हम, ठीक है। इकोनॉमिक मीन्स कि कंट्री आपस में डेवलप करना चाहती हैं, ग्रोथ करना चाहती है, उसके लिए जब साथ में आती हैं, ठीक है। इकोनॉमिक ग्रोथ की बात करेंगे तो वो होगा हमारा इकोनॉमिक। इंटीग्रेशन का मतलब होता है ऐड करना या जुड़ाव या इकट्ठा करना चीज़ों को, ठीक है। तो रीजनल इकोनॉमिक इंटीग्रेशन, अब रीजनल इकोनॉमिक इंटीग्रेशन होता क्या है, कुछ कंट्रियां आपस में मिलकर ट्रेड करती हैं, ठीक है, ट्रेड करती हैं जिससे कि उनका ट्रेड इजी हो जाए। उसके लिए वो क्या करती हैं, ब्लॉक्स बना लेती हैं, ब्लॉक्स बना लेती हैं जिसमें बहुत सारी कंट्रियां एक साथ काम करती हैं, ठीक है। वो क्या करती हैं, ट्रेड ब्लॉक्स बना लेती हैं या ग्रुप बना लेती हैं जिसमें वो आपस में मिलकर काम करती हैं। इस तरीके से देखो, एक एग्जांपल यहाँ पर, ये एक सर्कल है, इसमें बहुत सारी कंट्रीज हैं। इन्होंने क्या करा, ग्रुप बना लिया एक, और ग्रुप बनाकर क्या करा, ट्रेड करना इजी कर लिया, ठीक है। ये क-, जो कंट्री है वो ऐसा क्यों करती हैं, पहले हम इसे समझते हैं एक एग्जाम्पल के थ्रू।
तो देखो यहाँ एक इंडिया कम इंडिया कंट्री है, दूसरी यूएसए है। अब इंडिया क्या करती है, बहुत सारा मटेरियल जो है एक्सपोर्ट करती है यूएसए को, और यूएसए क्या करता है, उसको इंपोर्ट करता है। अब एक कंट्री एक्सपोर्ट कर रही है, दूसरी कंट्री इंपोर्ट करती है। इंपोर्ट क्या होता है कि एक पर्टिकुलर मटेरियल दूसरी कंट्री से मंगाना, और एक्सपोर्ट होता है वो मटेरियल दूसरी कंट्री में भेजना, ठीक है। तो यहाँ पर यूएसए ने क्या करा, इंपोर्ट किया। अब जब इंडिया यूएसए को इंपोर्ट कर रही है तो इंडिया का तो बेनिफिट हो रहा है, उसको क्या मिल रही है, फॉरेन करेंसी रिजर्व्स मिल रहे हैं। और यूएसए का क्या हो रहा है, आउटफ्लो हो रहा है, वो सारी करेंसी बाहर जा रही है, जिस वजह से यूएसए की जो वेल्थ है, वेल्थ इकोनॉमिक लेवल पे जो उसकी करेंसी है, जब वो कम होगी तो उससे क्या होगा, उस कंट्री की वेल्थ भी कम होगी। अब वेल्थ कम होने से इस कंट्री की क्या होगा, नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। और इसके लिए यूएसए क्या करेगा, टैरिफ लगाना स्टार्ट कर देगा। टैरिफ होता है कि कुछ टैक्सेस लगा देना, कुछ बैरियर्स लगा देना। तो देखो बैरियर्स लगा देगी। अब बैरियर दो तरीके के हैं, टैरिफ और नॉन टैरिफ, ठीक है। अब टैरिफ बैरियर क्या होता है, नॉन टैरिफ बैरियर क्या होता है। टैरिफ बैरियर बेसिकली कुछ मटेरियल पे लगा दिया जाता है जिससे उसका प्राइस इंक्रीज हो जाता है। सपोज जो प्रोडक्ट यहाँ से आ रहे हैं उस प्रोडक्ट पे टैरिफ लगा दिया, अब वो प्रोडक्ट सपोज दस रुपये का था, लेकिन उस पर ड्यूटीज लगने के बाद, टैरिफ लगने के बाद उसका प्राइस एटीन रुपीज़ हो गया। तो जो आठ रुपये लगा वो क्या लग गया, टैरिफ लग गया। अब नॉन टैरिफ क्या होता है, क्वांटिटी पर। सपोज यहाँ से जो है दस किलो मटेरियल आना था, लेकिन गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि पाँच किलो ही आएगा, तो इस तरीके से क्या करना है, नॉन टैरिफ लगा देना। ये अब इतने सारे टैरिफ लगेंगे, सारी चीज़ें होंगी, तो एक कंट्री दूसरी कंट्री के साथ क्या करेगी, ट्रेड ही नहीं हो पाएगा। और ट्रेड क्या होगा, रुक जाएगा। इंटरनेशनल ट्रेड क्या होगा, रुक जाएगा, क्योंकि दूसरी कंट्री जो है इम्पोर्ट ही नहीं करना चाहती, दूसरे से ट्रेड ही नहीं करना चाहती, क्योंकि उनने बहुत सारे टैरिफ लगा दिए। अब ऐसा ना हो सके, ये सारे कुछ ना हो सके, इसके लिए कंट्रियां क्या करती हैं, आपस में मिलकर, आपस में मिलकर ट्रेड करना शुरू कर देती हैं। जैसे यहाँ पर अब इंडिया और यूएसए आपस में मिलकर दोनों कंट्रियां अगर आपस में समझौता कर लें और ट्रेड कर लें, ठीक है, तो क्या होगा, ये आपस में एक दूसरे को ट्रेड जो है बिना टैरिफ के सप्लाई कर सकते हैं, इंपोर्ट कर सकते हैं, एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, दोनों को ही बेनिफिट होगा। जिसको जो, जो मटेरियल जो जो कंट्री नहीं बना सकती वो उसे मिल जाएगा, स्किल्स अच्छी मिलेंगी, ठीक है, और चीपर कॉस्ट में क्या होगा, वो मटेरियल अवेलेबल होगा। तो रीजनल इकोनॉमिक इंटीग्रेशन में कंट्रीज क्या करती हैं, काफ़ी सारी कंट्रीज मिलकर एक ग्रुप बनाती हैं जिसमें वो फ्री फ्लो ऑफ ट्रेड, यानी ट्रेड आपस में फ्री फ्लो, जहाँ पर कोई ड्यूटी पे नहीं करनी पड़ती, ठीक है। तो ये क्या होता है, इससे कंट्रीज को बेनिफिट होता है, क्योंकि आपस में ये दूस-, एक दूसरे को जो मटेरियल सप्लाई करेंगे उसमें ना ये कंट्री किससे टैक्स लेगी ना दूसरी कंट्री, ठीक है। तो इससे एक कंट्री को और दूसरी कंट्री दोनों को ही बेनिफिट होता है।
अब जैसे जैसे ब्लॉक्स इंक्रीज होंगे, जैसे जैसे ब्लॉक्स इंक्रीज होंगे, रीजनल इकोनॉमिक इंटीग्रेशन ट्रेड भी क्या होगा, इंक्रीज होता रहेगा। जैसे जैसे जो है ग्रुप्स इंक्रीज होते जाएंगे वैसे वैसे ट्रेड भी इंक्रीज होगा और बैरियर्स क्या होंगे, कम होते जाएंगे, क्योंकि फ्री फ्लो ट्रेड हो गया, कोई जो है टैरिफ है ही नहीं, कोई बैरियर्स है ही नहीं। देन इंटरनेशनल ट्रेड क्या होगा, वो इंक्रीज होगा। अब यहाँ पर क्या हो रहा था, इंटरनेशनल ट्रेड क्या हो रहा था, स्टॉप हो रहा था, रुक रहा था। क्यों रुक रहा था? क्योंकि इसने बहुत सारे बैरियर्स लगा दिए, अब यहाँ पर इंपोर्ट ही नहीं हो पाएगा, तो इंटरनेशनल ट्रेड यहाँ पर रुक रहा था। लेकिन अब यहाँ पर ब्लॉक्स बनने से क्या हो गया, इंटरनेशनल ट्रेड स्टार्ट हो गया। ठीक है, तो ये था हमारा रीजनल इंटीग्रेशन, इकोनॉमिक इंटीग्रेशन। इसको एक बार पढ़ लेते हैं यहाँ पर। Regional economic integration. Regional economic integration can be defined as an agreement between group of countries in a geographic region to reduce, ultimately remove tariff or non-tariff barriers to free flow of goods, services and factor of production between each other. तो मैंने अभी आपको यही बताया था कि एक कंट्री दूसरी कंट्री के साथ क्या करती है, आपस में मिलकर ये क्या करते हैं, एक एग्रीमेंट साइन कर लेते हैं और कहते हैं कि हम आपस में ट्रेड करेंगे फ्री फ्लो, ठीक है, जहाँ पर कोई भी बैरियर्स नहीं होंगे, जहाँ पर कोई भी बैरियर्स नहीं होंगे, कोई भी टैरिफ नॉन टैरिफ बैरियर्स नहीं होंगे। ठीक है, goods and services and factor of production between each other, जो भी फैक्टर्स हैं, जो भी गुड्स हैं, वो सब कुछ आपस में जो होगा वो फ्री फ्लो होगा। With the objective of free movement of goods and services. इनका एक ही ऑब्जेक्टिव होता है कि जो मूवमेंट्स ऑफ गुड्स है वो क्या हो, फ्रीली हो सके। Also group also known as trading blocks. अब इन ग्रुप्स को हम क्या बोलते हैं, इन ग्रुप्स को हम ब्लॉक्स भी बोलते हैं। ठीक है, ट्रेडिंग ब्लॉक्स भी बोलते हैं, जिसमें आपस में कंट्रियां इकट्ठा होती हैं इसलिए कि आपस में वो व्यापार कर सकें और जो भी, जो भी उन्हें प्रॉब्लम्स फेस हो रही है वो प्रॉब्लम फेस ना हो सके। ठीक है, इसके लिए कुछ कंट्रियां मिलकर आपस में व्यापार करने के लिए कि जिससे कि एक कंट्री दूसरी कंट्री पे टैरिफ ना लगा सके और आप इजीली व्यापार कर सके, इजीली ट्रेड कर सके। ठीक है, जो कंट्री जो मटेरियल सबसे एफिशिएंटली बना सकती है वो क्या करे, दूसरी कंट्री को दे, और जो दूसरी कंट्री बना सकती है वो उस कंट्री को प्रोवाइड करे। ठीक है, इससे क्या हो, आपस में ट्रेड अच्छा हो सके। अब level of regional economic integration degree. अब रीजनल ट्रेड तो हमें समझ आ गया कि एक कंट्री दूसरी कंट्री के साथ क्या करती है, ग्रुप बनाकर यहाँ पर काम करती है जिससे कि फ्रो फ्लो, फ्री फ्लो ट्रेड हो सके। ठीक है, और आपस में जो भी टैरिफ नॉन टैरिफ जो भी बैरियर्स हैं उसको हटा दिया जाता है और आपस में ये इजीली ट्रेड करते हैं। अब यहाँ पर लेवल्स क्या है, अब जैसे कि एग्जांपल लेते हैं कि दो फ्रेंड्स अगर आपस में फ्रेंडशिप करते हैं, दो फ्रेंड्स आपस में फ्रेंडशिप करते हैं, तो वो क्या होता है, स्टार्टिंग में बेस्ट फ्रेंड नहीं बनते, पहले वो एक दूसरे को जानते हैं, फिर धीरे धीरे उनकी फ्रेंडशिप जो है वो ज़्यादा ज़्यादा बढ़ती जाती है। सिमिलर रीजनल इकोनॉमिक इंटीग्रेशन में क्या होता है, वन बाय वन लेवल हम इंक्रीज करते हैं एक कंट्री के साथ दूसरी कंट्री के साथ, जो भी हमारे एग्रीमेंट है उन सबको लेकर। तो अब ये कुछ लेवल्स कहते हैं और इन्हें डिग्री भी बोलते हैं। तो देखो क्या होता है, सबसे पहले प्रेफरेंशियल ट्रेड एरिया, अब एग्जाम्पल के लिए देखो यहाँ पर इंडिया, जापान और रशिया, अब ये तीन है आपस में, इन तीनों ने क्या करा, रीजनल इकोनॉमिक जो है इंटीग्रेशन कर लिया और आपस में ये ट्रेड करने लगे, ठीक है। तो अब जब ये एक दूसरे को जब मटेरियल सप्लाई करते हैं तो पहले इन्होंने क्या करा, प्रेफरेंशियल ट्रेड एरिया, यानी कि इन्होंने सबसे पहले जो है बैरियर्स को रिड्यूस किया। क्या करा, बैरियर्स को रिड्यूस किया, कम किया। स्टार्टिंग में ऐसा नहीं है पूरे पूरे रिमूव कर दिए, इन्होंने कम करे, मतलब जहाँ टेन परसेंट थे वहाँ फाइव परसेंट कर दिए, क्योंकि इन्होंने आपस में एग्रीमेंट कर लिया कि हम आपस में एक दूसरे को मटेरियल गुड्स जो है फ्रीली सप्लाई करेंगे, तो यहाँ पर रिड्यूस हुए। उसके बाद फ्री ट्रेड एरिया, अब ये क्या करा इन्होंने, फ्री ट्रेड एरिया कर दिया कि आपस में जो भी हम लेन देन करेंगे, जो भी हमारी ट्रांजैक्शन होगी उस पर कोई भी चार्जेस, कोई भी बैरियर पे नहीं करने पड़ेंगे। तो फ्री ट्रेड एरिया में क्या होता है, removal of barriers to trade among members. अब आपस में इन्होंने क्या करा, जो भी ट्रेड्स से उनको, उस जो भी बैरियर्स से उनको रिमूव कर दिया। तो इसमें क्या होता है, मतलब preferential trade area plus free trade area, ये दोनों ही मिल जाते हैं। मतलब इसके अंदर ये तो इंक्लूड है, रिड्यूस तो कर ही रहे थे, अब क्या करा, बिल्कुल ही रिमूव कर दिया। कस्टम यूनियन, कस्टम यूनियन क्या होता है, common policy for non member. अब इंडिया अगर नेपाल या किसी अनदर कंट्री के साथ जो है डील करता है, अनदर कंट्री के साथ डील करता है, तो उसमें भी वो क्या होगा, जो चार्जेस यहाँ पर थे उसी तरीके से वो क्या कर सकता है, उनको भी प्रेफरेंस देगा, ठीक है। अब कॉमन मार्केट, कॉमन मार्केट में क्या होता है, removal of barriers to trade, people and capital among members. तो जो भी बैरियर्स होते हैं, जो भी ट्रेड्स के बैरियर्स होते हैं, उन सबको हटा दिया जाता है। कॉमन, एक कॉमन मार्केट क्रिएट कर दी जाती है। इन तीनों कंट्रीज के बीच क्या होगा, एक कॉमन मार्केट होगी और वहीं पे इनका ट्रेड होगा, जिसमें सारे बैरियर्स क्या कर दिए जाएंगे, रिमूव कर दिए जाएंगे। इकोनॉमिक यूनियन, इकोनॉमिक यूनियन में कॉमन इकोनॉमिक पॉलिसी, अब इन सबके लिए एक ही कॉमन पॉलिसी होगी, ठीक है। Monetary and fiscal policy among members, जो भी इनके बीच जो पॉलिसीज होंगी वो सारी एक ही डिसीजन पे होंगी, ठीक है। पॉलिटिकल यूनियन इंटीग्रेशन, अब क्योंकि ये सब एक एक वन बाय वन क्या होते जाएंगे, ऐड हो जाएंगे, ठीक है। Free from free trade area, custom union, अब कॉमन मार्केट में ये दोनों इंक्लूड हैं, ठीक है, और यूनियन इकोनॉमिक यूनियन में ये तीनों इंक्लूड हैं। अब जब पॉलिटिकल यूनियन बन जाती है, एक यूनिटी की बात करते हैं, member unit, political system and merger into one nation. अब ये बनकर क्या बन जाते हैं, एक वन नेशन बन जाते हैं। तो हम कहेंगे ये क्या हो गया, इंटीग्रेशन हो गया। इंटीग्रेशन में सभी जो है इकट्ठे हो गए, एक साथ मर्ज हो गए, तो that is level of regional economic integration. अब जैसे कि यहाँ पर क्या हुआ, ये सब मर्ज हो गए, देखो यहाँ पर वन बाय वन क्या हो गया, ऐड होते गए, ऐड होते गए, एट the end ये क्या हो गया, इंटीग्रेशन हो गया। तो ये level of regional economic integration था हमारा।
Benefits of regional economic integration, अब क्या क्या बेनिफिट है? तो रीजनल की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर एक या दो या एक से ज़्यादा कंट्रीज आपस में मिलकर क्या कर रही हैं, ट्रेड कर रही हैं, जिसमें जो भी बैरियर्स हैं उन सब बैरियर्स को रिमूव किया जा रहा है, बैरियर्स को रिमूव किया जा रहा है, आपस में ग्रुप बनाकर ये क्या कर रही है, ट्रेड कर रही हैं, ठीक है। अब इसके क्या क्या बेनिफिट है, क्यों ऐसा कर रही हैं वो कंट्रियां? Economic integration is a beneficial in many ways as it allow countries to specialize and trade without government inter interference interference. अब इंटरफेरेंस के बिना, मतलब गवर्नमेंट के हस्तक्षेप के बिना भी आपस में क्या कर रहे हैं, ट्रेड कर पा रहे हैं, और जो जिसके पास जो स्पेशलाइजेशन है वो दूसरी कंट्री को इजीली क्या कर रहा है, इजीली दे पा रहा है, ठीक है। जो भी वो प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर कर रहा है वो दे पा रहा है, और उसकी कॉस्ट क्या हो रही है, कम आ रही है, क्योंकि टैरिफ नहीं लग रहे हैं यहाँ पर, जो भी बैरियर्स हैं वो बैरियर्स को रिमूव कर दिया गया है, which can benefit all economic. अब ये तीनों ही इकोनॉमिक के लिए बेनिफिट है, जो ये प्रोडक्ट बना पा रही है, दूसरा प्रोडक्ट ये बना पा रही है, ये आपस में क्या कर रहे हैं, उसको एक्सचेंज कर रहे हैं, ठीक है। जो भी उसकी कॉस्ट है, जो बैरियर्स है, क्योंकि वो हट चुके हैं, तो इजीली ये प्रोडक्ट दूसरी कंट्री में अवेलेबल हो रहे हैं, जिससे कि इस कंट्री की इकोनॉमिक लेवल भी बढ़ेगी और इस कंट्री की इकोनॉमिक लेवल भी बढ़ेगी। It result to reduction of the cost and ultimately in increase in overall wealth. अब इन तीनों कंट्री की क्या होगी, ओवरऑल वेल्थ जो है वो इंक्रीज होगी, क्योंकि इनका इकोनॉमिक लेवल जो है वो इंक्रीज हो रहा है। Trade cost are reduced and and goods and services are more widely available, with lead to a more efficient economic and efficient economic disturbs capital goods and services into areas that demand them the most. अब बेसिकली कॉस्ट क्या हो रही है, रिड्यूस हो रही है, क्योंकि बैरियर्स नहीं लग रहे, तो जिस, जिस, जिस कॉस्ट पे वो प्रोडक्ट बन रहा है प्लस प्रॉफिट करके उस प्रोडक्ट को क्या किया जा रहा है, सेल किया जा रहा है, तो वो कस्टमर तक क्या हो रहा है, इजीली अवेलेबल हो रहा है, प्लस उसमें जो चार्जेस भी कम लग रहे हैं और वो जो है चीपर रेट पे अवेलेबल हो रहा है, तो इसकी डिमांड भी ज़्यादा से ज़्यादा हो रही है, ठीक है, और सप्लाई भी इजीली हो रही है, तो क्या हो रही है, पूरी इकोनॉमिक जो लेवल है वो इंक्रीज हो रही है, उसकी पूरी की पूरी इकोनॉमिक लेवल की ग्रोथ बढ़ रही है। Improve market efficiency, market efficiency बढ़ रही है वो ज़्यादा से ज़्यादा। अब जो फिक्स कॉस्ट है एक फैक्ट्री लगाने की वो तो लगेगी, लेकिन अब ज़्यादा से ज़्यादा मटेरियल बना पा रहे हैं और उसको सप्लाई कर पा रहे हैं, तो ज़्यादा एफिशिएंसी भी बढ़ रही है, काम करने की एफिशिएंसी भी बढ़ रही है और ज़्यादा से ज़्यादा सप्लाई भी कर पा रहे हैं। Share the cost of public goods and large infrastructure project, ठीक है। Have a building block for global integration. अब ये सारे वही पॉइंट्स है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर रहे हैं, जो एक प्रोडक्ट एक मार्केट को क्रिएट कर रहे हैं, जिसमें हम क्या कर रहे हैं, ग्लोबल इंटीग्रेशन। अब इन सारी जो कंट्रियां हैं, जो ब्लॉक्स इन्होंने बनाए, ठीक है, इसमें जितनी भी कंट्रीज हैं, ये सारी कंट्रीज़ जो हैं, ये सारी कंट्रीज़ मिलकर क्या बनाती हैं, एक ग्रुप बनाती हैं, एक ब्लॉक बनाती हैं, जिससे कि वो इजीली ट्रेड कर सके, फ्री ट्रेड कर सके, फ्री फ्लो ट्रेड, जहाँ पर जो भी बैरियर्स हैं उन्हें ख़त्म किया जा सके, जिससे कि दोनों कंट्री की जो है इकोनॉमिक लेवल जो है वो ग्रोथ हो सके, उनकी वेल्थ इंक्रीज हो सके। Growth economic level, peace and security अभी आपस में इसलिए भी एक साथ मिलते हैं कि जिससे कि पीस को प्रमोट कर सके और जो सिक्योर उनकी सिक्योरिटी भी है उसको भी वो ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे कर सके। इकोनॉमिक लेवल बढ़ेगा, उनकी सिक्योरिटीज़ बढ़ेगी, पीस लेवल को जो है बढ़ावा मिले, ट्रेड इजीली हो सके, इसलिए ये आपस में जो है कंट्रियाँ मिलकर क्या करती हैं, एक रीजनल बना लेती हैं, एक ब्लॉक बना लेती हैं, एक ग्रुप बना लेती हैं, ठीक है। तो ये सारे हमारे बेनिफिट थे रीजनल इकोनॉमिक इंटीग्रेशन के। ट्रेड क्रिएशन, अब ट्रेड क्रिएशन बेसिकली होता क्या है, देखो यहाँ पर एक एग्जांपल है, इंडिया जो है यूएसए से ट्रेड कर रहा है, जापान से ट्रेड कर रहा है और रसिया से, ठीक है। अब इंडिया जो है जब यूएसए से जो ट्रेड कर रहा है तो यहाँ पर जो बैरियर्स लगा रहा है वो लगा रहा है ड्यूटी टेन परसेंट की। लेदर जैकेट वो एक हज़ार की खरीद रहा है प्लस दस परसेंट जो उसकी ड्यूटी, तो यानी कि ये इंडिया में जब मटेरियल आ रहा है लेदर जैकेट का तो वो आ रहा है ग्यारह सौ रुपये, यानी एक हज़ार एक सौ रुपये में ये जो है इंडिया में सप्लाई हो रहा है और यहाँ के जो लोग हैं वो परचेज कर रहे हैं। सिमिलर जापान जो है उसकी मैन्युफैक्चरिंग जो कॉस्ट आ रही है वो जो आ रही है पंद्रह सौ प्लस जो है ड्यूटी जो पे कर रहा है वो है दस परसेंट, यानी सोलह सौ पचास रुपये में वो क्या कर रहा है, इंडिया को इम्पोर्ट कर रहा है, ठीक है। और रशिया जो नौ सौ रुपये में लेदर जैकेट बना रहा है उससे हम जो ड्यूटी है चालीस परसेंट ले रहे हैं, इसलिए वो जब हमें इम्पोर्ट कर रहा है तो बारह सौ पचास रुपये में इम्पोर्ट कर रहा है, ठीक है। अब ये तीनों ही कंट्री क्या कर रही हैं, इंडिया में मटेरियल इम्पोर्ट कर रही हैं। यूएसए जो कि जिसकी जैकेट जो है एक हज़ार में इम्पोर्ट होनी थी दस परसेंट की ड्यूटी के साथ ग्यारह सौ में, ठीक है, पंद्रह सौ वाली सोलह सौ पचास में और नौ सौ वाली बारह सौ पचास में। अब यहाँ पर क्या है, इन दोनों से तो हम ड्यूटी दस परसेंट दस परसेंट ले रहे हैं, लेकिन रशिया से हम चालीस परसेंट ले रहे हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो है इन दोनों को हमने क्या करा, मोस्ट फेवरेबल फेवर्ड नेशन के जो है हमने इनको दे दिया, जिसकी वजह से इनसे हम क्या कर रहे हैं, कम चार्जेस ले रहे हैं, ठीक है। अब इससे हम ज़्यादा चार्जेस ले रहे हैं, जबकि एफिशिएंसी जो है रशिया की बहुत अच्छी है, वो नौ सौ रुपये में अच्छे जैकेट्स बना पा रहा है और ज़्यादा क्वांटिटी बना पा रहा है, लेकिन जापान और यूएसए में इतनी एफिशिएंसी और इतनी कैपेबिलिटी नहीं है, ठीक है। उसके बावजूद यहाँ पर अगर हम देखें तो मटेरियल किसका इंडिया में ज़्यादा बिकेगा, बारह सौ पचास तो उनको महंगा पड़ेगा। तो यहाँ पर देखो यूएसए का जो है प्रोडक्ट इंडिया में ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर परचेज करेंगे। हम ये मानकर चल रहे हैं कि लेदर की जो जैकेट बन रही है तीनों की क्वालिटी जो है सेम है, ठीक है, तो यहाँ पर जो जैकेट जो है ज़्यादा से ज़्यादा किसकी सेल होगी, यूएसए की। क्यों? क्योंकि वो क्या है, कम रेट पे अवेलेबल हो रही है। ठीक है, यह हम एक एक्सेप्शन मान के चलते हैं कि यहाँ पर जो है ग्यारह सौ रुपये में, क्योंकि चीपर रेट में अवेलेबल हो रही है, तो यहाँ पर जो कस्टमर जो है ज़्यादा से ज़्यादा यूएसए की ही परचेज करेंगे। अब क्योंकि रशिया एफिशिएंट है, उसके बावजूद वो यहाँ पर इंपोर्ट नहीं कर पा रहा, और इंपोर्ट कर रहा है तो बहुत ज़्यादा वो चार्जेस पे कर रहा है। इसके लिए रशिया डिसाइड करता है क्यों ना हम चारों मिलकर क्या करें, आपस में एक ग्रुप बना लें और साथ में ट्रेड करें, फ्री फ्लो ट्रेड, जिससे कि फ्री ट्रेड के ज़रिए अब यहाँ पर कोई ड्यूटी पे नहीं करनी पड़ेगी, ना दस परसेंट, ना यहाँ दस परसेंट, ना ये चालीस परसेंट। यानी कि नौ सौ रुपये की जो जैकेट बनी है वो जापान में भी नौ सौ रुपये की मिलेगी और यूएसए में भी नौ सौ रुपये की मिलेगी और इंडिया में भी नौ सौ रुपये की मिलेगी। ठीक है, यानी कि अब जापान जिस चीज़ में एफिशिएंट है वो वो प्रोडक्ट बनाए और यूएसए भी जिस जिस चीज़ में एफिशिएंट है वो वो प्रोडक्ट बनाए। ठीक है, और इंडिया क्या करे, रशिया से इंपोर्ट करे, और यहाँ पर जो नौ सौ रुपये के जो प्रोडक्ट है वो कस्टमर तक नौ सौ रुपये में ही पहुँचेगा, तो यहाँ की जो डिमांड है वो भी इंक्रीज होगी। ठीक है, तो ये होता है इसका बेनिफिट। अब ट्रेड क्रिएशन में हम क्या करते हैं, एक कंट्री जो एफिशिएंट होती है उसको हम साथ में मिलाकर क्या करते हैं, ट्रेड करते हैं। यहाँ पर जो एफिशिएंट थी हमने उसको साथ में मिलाया और ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया। तो देखो यही लिखा है यहाँ पर removal of trade restriction. Trade restriction को क्या करती है, खत्म करती है, क्योंकि हम सब क्या कर रहे हैं, अब आपस में मिलकर ट्रेड कर रहे हैं। ठीक है, expansion of trade between members group of trading blocks. हमने यहाँ क्या करा, ट्रेडिंग ब्लॉक्स बना लिया चारों कंट्रियों ने मिलकर। Trade creation will means that consumption shift from high cost producer to low cost producer, that trade therefore expand. अब यहाँ पर क्या हो गया, पहले जो हायर कॉस्ट यानी हज़ार रुपये में पंद्रह सौ रुपये में जो बन रही थी, जो प्रोडक्ट बन रहे थे वो ट्रांसफ़र हो गया, किस पे ट्रांसफ़र हो गया, नौ सौ रुपये, यानी कि रशिया के पास, क्योंकि वो एक एफिशिएंटली वो प्रोडक्ट बना पा रहा है और अच्छी कॉस्ट में, मतलब कम कॉस्ट में वो बना पा रहा है, इसलिए क्या करा, उसकी तरफ ये ट्रांसफ़र हो गया। एक एफिशिएंटली जो बना पा रही है रशिया उसकी तरफ ये क्या हो गया, ट्रांसफ़र हो गया। ठीक है, तो ये था बेनिफिट ट्रेड क्रिएशन में। ट्रेड क्रिएशन में हम उसको जो ज़्यादा अच्छे से एफिशिएंटली काम करती है उसको हम जोड़ लेते हैं, और जो नहीं कर पाती उससे वो जो है शिफ्ट हो जाता है, यानी कि यूएसए से क्या हो गया, शिफ्ट हो गया रशिया की तरफ। तो ये था हमारा ट्रेड क्रिएशन। अब ट्रेड डाइवर्शन क्या होता है, ट्रेड डाइवर्शन में क्या होता है, ये एग्जाम्पल के साथ ही हम समझते हैं। यूएसए यहाँ पर जापान है और रशिया है और इंडिया। अब इंडिया पहले क्या करता था, रशिया से ट्रेड करता था, तो नौ सौ रुपये की उसे जैकेट जो मिलती थी, ठीक है, और उस पर वो ड्यूटी लगाता था। ड्यूटी जो लगाता था उसके बाद सपोज यहाँ जो ड्यूटी है चालीस परसेंट ना मानकर हम दस परसेंट मान लेते हैं, ठीक है, ये दस परसेंट यानी नौ सौ दस रुपये में नौ सौ पे हमने दस परसेंट लगाया नब्बे रुपये, ठीक है, तो नौ सौ नब्बे रुपये में ये क्या करता था, इंपोर्ट करता था।
नौ सौ नब्बे रुपये में क्या करता था, इंपोर्ट करता था। अब यूएसए भी इंपोर्ट करता था हज़ार में, और यहाँ पर जापान जो है सोलह सौ पचास। अब इन पर भी सेम ड्यूटी है, यहाँ पर ये हज़ार रुपये में बना रहा है, यहाँ पर ये पंद्रह सौ में बना रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, जो देखा अब इन इन तीन कंट्री ने क्या करा, यूएसए, जापान और इंडिया, इन तीनों ने आपस में डिसाइड किया कि हम तीनों क्या करते हैं, मिलकर एक ब्लॉक बना लेते हैं। तीनों मिलकर क्या करते हैं, एक ब्लॉक बना लेते हैं, ठीक है। और रशिया क्योंकि जिससे हमारे ट्रेड अच्छे हो रहे थे और सस्ते दाम पे हमें हमें अवेलेबल हो रही थी लेदर जैकेट, वो क्या होगी, अब नहीं हो पाएगी क्योंकि हमने उसको क्या कर दिया, अलग कर दिया। लेदर जैकेट जो सबसे एफिशिएंटली बना रही थी वो थी रशिया, नौ सौ रुपये में, ठीक है। यूएसए बना रही थी हज़ार रुपये में, जापान बना रही थी पंद्रह सौ रुपये में, ठीक है। अब जब ये इतने हाई रेट पे बना रही थी, ये दोनों हाई रेट पे बना रही थी, उसके बावजूद क्योंकि इन तीनों ने आपस में मिलकर क्या कर लिया, एक ब्लॉक बना लिया, एक ब्लॉक बना लिया इन तीनों ने। इसलिए जो रशिया जिससे हमारे ट्रेड अच्छे हो रहे थे, जो चीपर रेट पे एक अच्छी एफिशिएंसी के साथ जो हमें लेदर जैकेट अवेलेबल करा रहा था, अब वो नहीं हो पाएगा। तो ट्रेड डाइवर्शन में क्या होता है, जो अच्छी एफिशिएंटली काम कर सकती है उस कंट्री क्या होती है, वो कंट्री अलग हो जाती है, बाहर हो जाती है। यानी कि इसका जो है एफिशिएंटली वो किस पे ट्रांसफ़र हो जाता है, जो इतने एफिशिएंटली काम नहीं कर रही उन कंट्रीज पे। अब यहाँ पर सप्लाई कौन करेगा, यूएसए करेगा, ठीक है। देखो trade preference of nation is change, यहाँ पर ट्रेड प्रेफरेंस क्या हो जाती है, चेंज हो जाती है। पहले तो हम रशिया से ले रहे थे, लेकिन क्योंकि यहाँ इन तीन कंट्री का क्या हो गया, आपस में ट्रेड हो गया, एक ब्लॉक बन गया इन तीन कंट्री का, तो अब ये तीन कंट्री ही आपस में क्या कर रही हैं, ट्रेड कर रही हैं, ठीक है। जिसकी वजह से जो एफिशिएंट कंट्री थी, जो अच्छा मटेरियल बना पा रही थी, वो क्या हो गई, उससे बाहर हो गई। तो diversion of trade from more efficient supplier outside the group toward a less efficient supplier within the group. अब जो लेस एफिशिएंट थे, यानी कि ये एग्जांपल में हमने देखा यूएसए लेस एफिशिएंट थी, ये हज़ार रुपये में बना रही थी वो प्रोडक्ट, और रशिया कितने में बना रही थी, नौ सौ रुपये में बना रही थी सेम क्वालिटी पर। तो यहाँ पर क्या हो गया, वो ट्रांसफर हो गया, किस पर ट्रांसफर हो गया, लेस एफिशिएंट सप्लायर्स पे। तो ये होता है हमारा trade diversion. Regional trade agreement, regional trade agreement देखो क्या होता है, यहाँ पर जो तीन कंट्रियां इन्होंने आपस में मिलकर क्या करा, एक ब्लॉक बना लिया, एक ग्रुप बना लिया, ये आपस में फ्री ट्रेड करेंगे, फ्री फ्लो ट्रेड, यानी आपस में कोई बैरियर्स नहीं होगा, जो भी मूवमेंट होगी गुड्स की वो फ्रीली होगी, ठीक है। अब ये एग्रीमेंट, इस ये सारे प्रोसेस में इनका जो एग्रीमेंट होता है इसको बोलते हैं हम रीजनल ट्रेड एग्रीमेंट।
Regional trade agreement refer to a treaty that is signed by two or more country. Treaty का मतलब है संधि। इन कंट्रियों ने क्या करा, आपस में संधि एक साइन कर ली, ट्रीटी साइन कर ली। दो हो सकती है कंट्री है या दो से ज़्यादा हो सकती हैं। To encourage free movement of goods and services across the border of its members. तो ये किस चीज़ पे एग्री हो जाता है कि जो हमारा ट्रेड है, जो आपस में ट्रेड होगा वो फ्रीली होगा, उस पर कोई बैरियर्स नहीं होगा, उस पर कोई बैरियर नहीं होगा, वो फ्रीली जो है मूवमेंट करेगा। The primary goals of imposing the and other form of trade barriers restrict the transport of manufactured goods and services. ठीक है, इनका प्राइमरली गोल यही होता है कि जितने भी ट्रेड्स बैरियर्स हैं उन बैरियर्स को ख़त्म करा जा सके, जिससे कि जो गुड्स हैं वो इजीली मूवमेंट हो सके, इजीली फ्रीली मूवमेंट हो सके और जो मटेरियल है वो कस्टमर तक पहुंच सके। ठीक है, fulfil needs of countries and better utilization of resource. अब यहाँ पर क्या होगा, जितने भी रिसोर्सेज उनका बेटर यूटिलाइजेशन होगा, क्योंकि ये कंट्री अगर जिस चीज़ में एफिशिएंट है वो सिर्फ वही प्रोडक्ट बनाकर क्या कर रही है, बाकी कंट्रियों में सप्लाई कर रही है, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा वो प्रोडक्ट को बनाएगी। ठीक है, उससे क्या होगा, उसके ज़्यादा से ज़्यादा रिसोर्स यूज़ होंगे और ज़्यादा से ज़्यादा वो सप्लाई करेगी, तो उसकी इकोनॉमिक लेवल भी ग्रोथ होगी। ठीक है, तो उसके इकोनॉमिक लेवल भी बढ़ेगा, वो एम्प्लॉयमेंट लेवल भी बढ़ेगा वहाँ पर, और रिसोर्स भी ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ होंगे। Encourage free movement of goods and services between them. तो ये इंकरेज करता है कि आपस में जो कंट्रियाँ ब्लॉक्स बना रखे हैं, जो ग्रुप्स बना रखे हैं, ये एक ऐसा एग्रीमेंट साइन कर लें कि तीन चार कंट्री मिलकर या उससे ज़्यादा कंट्रीज मिलकर आपस में एक एग्रीमेंट साइन कर लें और आपस में जो ट्रेड है वो ईजी कर लें। तो ये था हमारा regional trade agreement. European Union. European Union. The Euro, the EU was created by Maastricht Treaty, which is entered into force November 1993. The EU represent one of the series to integrate Europe since World War II. At the end of World War II, several Western European countries sought clear economic, social and political ties to achieve economic growth and military security and to promote a lasting reconciliation between France and Germany. अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब हुआ था उसके बाद देखा गया था बहुत सारा जो है, बहुत सारी कंट्रीज को बहुत सारा नुकसान हुआ फ्रांस और जर्मनी के बीच जो हुआ था, तो उसमें यू-, जो यूरोपियन कंट्रीज हैं उन्हें बहुत सारा लॉस हुआ था। उस लॉस को रिकवर करने के लिए उन कंट्रीज ने आपस में डिसाइड किया कि हम कंट्रीज, यूरोपियन कंट्रीज मिलकर आपस में ट्रेड करेंगे, ठीक है, और पीस को प्रमोट करेंगे, ठीक है, जो हमें सिक्योरिटीज प्रोवाइड करेगा। तो ये बना था यूरोपियन यूनियन, ऐसे स्टार्ट हुआ था इसकी थिंकिंग और उसके बाद ये एस्टैब्लिश हुआ था, ठीक है, EU.
अब European Union, the European Union is a political and economic union of 27 member, earlier 28 member country in EU, United Kingdom after leave, now 27 member state in EU. पहले क्या थे, 28 मेंबर थे ईयू में, लेकिन अब कितने रह गए हैं, अब 27 मेंबर ही रह गए हैं, क्योंकि एक मेंबर जो यूनाइटेड किंगडम था उसने ये ईयू को छोड़ दिया है, ठीक है। अब इसके बाद कितने मेंबर रह गए हैं, 27 मेंबर रह गए। तो ये है हमारी 27 मेंबर्स की पूरी लिस्ट। ये अब सारे मेंबर अभी भी ईयू का पार्ट हैं। अब जो ईयू है यूरोपियन, उसमें जो करेंसी यूज होती है ईयू, वो करेंसी यूज होती है यूरो, यूरो करेंसी यूज होती है, ऑफिशियल करेंसी है ईयू की, ठीक है। अब जो 27 मेंबर्स हैं, 27 मेंबर है, अब ईयू क्या कहता है, ईयू ने ये ऑप्शन दिया है, ईयू जो क्या करता है, जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन बनाता है वो दूसरी कंट्रियों पे थोपता नहीं है, उनकी, उनके पास ऑप्शन होता है, वो उसको चाहे ले, ले या ना ले, उनके पास दो ऑप्शन होते हैं। तो देखो जो 27 कंट्री थी, अब उसमें से एक कंट्री जो डेनमार्क थी, उस, उन्होंने मना कर दिया कि हम यूरो करेंसी क्या करेंगे, यूज़ नहीं करेंगे, हम अपनी ही करेंसी यूज़ करेंगे। तो अब बची 27 मेंबर कंट्री। अब 27 में से जो 7 कंट्रीज थी वो भी इतनी डेवलप नहीं हो पाई थी कि उनको यूरो करेंसी यूज़ करने को मिले। अब ये हो जाएँगी तो इनको भी यूरो करेंसी का ऑप्शन दिया जाएगा। तो ये सारी कंट्रीज़ को अभी ऑप्शन नहीं मिला, Bulgaria, Croatia, Czech Republic, Hungary, Poland, Romania, Sweden, ठीक है। और जो बाकी 19 कंट्रीज़ बची हैं वहाँ पर अभी भी हमारी जो है यूरो करेंसी यूज़ होती है। The eurozone consist of the following 19 countries in EU. इन सारी जो कंट्रीज़ हैं 19 कंट्री, इन सब में अभी क्या होता है, ईयू यूज होता है। अब जो 28 कंट्रीज थी पहले, जो कि अब जो है एक कंट्री हट चुकी है, जो है यूके, यूनाइटेड किंगडम। अब ये किस लिए बनी थी ये तो हमें पता चल गया इनका हिस्ट्री, लेकिन इनके बनने के बाद क्या क्या बेनिफिट हुए। अब ये आपस में इनके बीच क्या हो गया, कोई भी बॉर्डर नहीं रहा, अब ये आपस में फ्रीली ट्रेड कर सकते हैं, एक कंट्री दूसरी कंट्री में जाकर फ्रीली ट्रेड कर सकती है, मतलब कोई रोक टोक नहीं है। और प्लस जितने भी बैरियर्स थे वो बैरियर्स क्या हो चुके हैं, सारे बैरियर्स रिमूव हो चुके हैं। और जो यहाँ पर करेंसी चलती है वो है यूरो करेंसी, वो भी ऑप्शन है इनके पास, अगर ये उस करेंसी को यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं और नहीं करना चाहते हैं तो नहीं कर सकते। ईयू का खुद का एक पार्लियामेंट है और इनके सूट जो सेट्स रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं वो फॉलो करने पड़ते हैं सभी कंट्री को, ठीक है।
और इनके पास राइट है vote to choose the member of parliament. Countries को जो है राइट्स है कि वो उसको वोट करे और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को वो चूज कर सकते हैं। EU is a more powerful. अब इतने इतनी सारी कंट्रीज हैं उसके पास, तो वो क्या है, बहुत ज़्यादा पावरफुल है और वो बहुत सारे पीस को प्रमोट करता है, ठीक है। अब क्योंकि ईयू बहुत ज़्यादा पावरफुल है तो बहुत सारी कंट्रीज जो हैं उनको ये चीज़ें कुछ जो रूल्स हैं वो हो सकता है पसंद ना आए। अब ज़रूरी नहीं है ना सारे रूल्स हर किसी को पसंद आए, तो कुछ लोगों को ये रूल्स पसंद भी नहीं होते। वाई ईयू, क्यों ये मतलब जुड़े आपस में, तो प्रमोट कर रहे किस चीज़ को, पीस को प्रमोट करने, ट्रेड को प्रमोट करने के लिए, डेवलपमेंट को प्रमोट करने के लिए, इकोनॉमिक लेवल पे कंट्री की वेल्थ को इंक्रीज करने के लिए ये आपस में मिले और उन्होंने आपस में ट्रेड किया। चूज यूरो करेंसी, उनके पास ऑप्शन है कि वो चूज कर सकते हैं यूरो करेंसी को। You यूरोज से, सेगन एरिया जोन। अब ये सेगन एरिया जोन है क्या, बेसिकली ये एरिया जोन है कि जिसमें 22 अभी मेंबर्स कंट्रीज हैं। अब इनके पास एक ही वीज़ा ये इशू करे सेगन एरिया जोन, जिसमें एक वीज़ा इशू करने पर आप क्या कर सकते हो, 22 की 22 कंट्री में आप घूम सकते हो, ट्रैवलिंग कर सकते हो। और इनमें क्या है, आपस में ट्रेड, जो ट्रेड है वो फुल्ली, वहाँ पर कोई बॉर्डर नहीं है, कोई बैरियर्स नहीं है, ये सब कुछ क्या है इजीली हो जाता है। लेकिन जो चार कंट्री हैं, जो अभी चार कंट्री बची, वो क्या है अभी भी एफ्टा के थ्रू वहाँ पर पूरी तरीके से सेजान जो है वो इम्प्लीमेंट नहीं हो पाया है, लेकिन 22 कंट्री हैं जिसपे ये पूरी तरह इम्प्लीमेंट है। 26 member countries, 22 member fully implement Schengen, 4 of them member of the EFTA implement Schengen acquis through specific agreement related to Schengen agreement. तो ये कुछ एग्रीमेंट, स्पेसिफिक एग्रीमेंट के तहत अभी ये जो, जो चार कंट्रीज हैं उनको अभी इसका मेंबर वो नहीं बन पाई हैं, लेकिन 22 मेंबर कंट्री अभी भी इसका पार्ट हैं, ठीक है। जिसमें क्या हो सकता है, फ्रीली जो है मूवमेंट कर सकती हैं आपस में एक दूसरे की कंट्री में, जो गुड्स हैं, जो सर्विसेज है वो एक दूसरे को प्रोवाइड कर सकती हैं, एक दूसरे की कंट्री में आके जॉब्स वगैरह कर सकती हैं, ठीक है। तो अब ये क्या है, एक ग्रुप की तरह काम करती हैं, एक पूरे ग्रुप की तरह काम करते हैं, ठीक है, जहाँ पर ट्रैवल ईजीली है, फ्री मूवमेंट गुड्स हैं, बैरियर्स नहीं है कोई, और इस कंट्री में ट्रैवल करने के लिए एक ही वीज़ा की ज़रूरत होती है। तो ये था हमारा पूरा ईयू। अब ये इस्टेब्लिश हुआ था कब, ईयू 1 नवंबर 1993 को, ठीक है, मैस्ट्रिक्ट नीदरलैंड में। Despite not being officially formed until 1993, the European Union foundation actually reached further back 1957, the, when the European Economic Community was established. The EEC was formed out the previous group called European Coal Steel Community, which had its own start 1951. ये 1951 में जो बना था ईईसी बना था, फिर बाद में ये जाकर जो है 1993 में जो हमारा बन गया ईयू, यूरोपियन यूनियन। अब ये वेस्टर्न कंट्री से स्टार्ट हुआ था, धीरे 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 करके बहुत सारी इसमें क्या करी कंट्रीज ऐड होती गई।
बहुत सारी कंट्रीज वन बाय वन इसमें ऐड होती गई, ठीक है। इसके जो फाउंडर्स हैं वो है Germany, France, Italy, Netherland, Belgium, Luxembourg, ठीक है। इसको ये सारे अवार्ड्स मिले हुए हैं, Nobel peace prize, Prince Asturias award, Concord Bambey, ठीक है, ये सारे इसको अवार्ड्स मिले हुए हैं। और इसके एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर जो है ब्रुसेल, लक्समबर्ग और स्ट्रासबर्ग, ये सारे इसके जो है एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर्स हैं। अब इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? बेसिकली ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में यही पूछ लिया जाता है कि ईयू का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। प्रेसिडेंट इसका कौन है? अभी रिसेंटली हमेशा आपको पता होना चाहिए उस टाइम पे करंट में कौन है, the president of the European Council since first December 2019 से जो है चार्ल्स मिशेल है, ठीक है। The European Council for the period from first December 2029 to thirty first May 2020 तक ये रहेंगे। इसके मेन ऑब्जेक्टिव क्या थे? A common European area without border, ठीक है, एक कॉमन एरिया बनाना जिसमें वो सारे क्या करें, आ-, आपस में ट्रेड कर सके, वो भी विदाउट एनी रेस्ट्रिक्शन, ठीक है। तो common European area without any border, जिसमें कोई भी बॉर्डर ना हो, इजीली वो एक दूसरे से, एक दूसरे में क्या, अ, एक दूसरी कंट्री में क्या हो सके, मूवमेंट हो सके गुड्स के, ठीक है। Internal market, stable the sustainable development, scientific and technology development, prevention of social exclusion, solidarity, ठीक है। तो ये सब कुछ किस लिए, सॉलिडरिटी का मतलब होता है यहाँ पर एकजुटता, आपस में मिलकर, ठीक है। तो इन सब के ये सारे क्या थे, मेन ऑब्जेक्टिव थे कि एक साथ कंट्रीज मिलके जो भी है उनकी टेक्नोलॉजी सब चीज़ को क्या करें, बढ़ावा दें और ग्रोथ करें, एक साथ इकोनॉमिक लेवल पे ये ग्रोथ कर सकें। Respect the language and cultures, common foreign and security policies, एक दूसरे की लैंग्वेज को रिस्पेक्ट करें, ठीक है। Common foreign and security policies हो, जो भी पॉलिसीज़ बने वो कॉमन हो, ठीक है। और एक दूसरे के साथ क्या करें, रिलेशन बिल्डअप कर सकें, फ्रेंडशिप जो है वो बिल्डअप कर सकें, और उसके साथ साथ जो भी पॉलिसीज़ बने वो सबको ध्यान में रख कर बने, ठीक है। और जो ट्रेड है वो ईजी हो सके, विदाउट एनी बैरियर्स हो सके, तो दैट इज़ ईयू। अब ब्रेग्जिट, अब ब्रेग्जिट देखो होता क्या है। ब्रेग्जिट को समझने के लिए पहले हम, पहले हम जानेंगे यूके है, यूके के बारे में थोड़ा सा, क्योंकि यूके अपने आप में ही एक बहुत ही जो है काफ़ी कंट्रियों से मिलकर बना है। तो यूके जो है चार कंट्रियों से यहाँ पर मिलकर बना है, Northern Ireland, Scotland, Wales and United Kingdom, ठीक है। तो इन सबसे मिलकर जो बना है इंग्लैंड, इन सबसे मिलकर जो बना है वो है यूके। अब यूके इन चार कंट्रियों से जो है मिलकर बना है और यूके अपने आप में भी एक कंट्री है। तो ये सारी कंट्रियां जो मिलकर बनती हैं इनको बोलते हैं यूके, यानी यूनाइटेड किंगडम, ठीक है।
अब इसकी बात करते हैं तो इसमें एक आइलैंड जो था, आइलैंड एक पहले इसका पार्ट हुआ करता था, ठीक है, लेकिन 1992 में it use to be a part of UK. लेकिन 1990 से जो पहले की बात करें, 1922 से पहले की, तो यूके में जब आयरलैंड ने कहा कि हम अलग होना चाहते हैं तो उसके लिए रेफरेंडम पास हुआ और उसमें ये डिसाइड हो गया कि जो आयरलैंड है वो उससे अलग होना चाहता है, तो आयरलैंड यहाँ पर क्या हो गया, अलग हो गया। लेकिन नॉर्थर्न आयरलैंड जो है वो अभी भी क्या हुआ है, यूके से जुड़ा हुआ है। अब हम बात करते हैं 2014 की, तो 2014 में स्कॉटलैंड जो है वो भी अलग होना चाहता था यूके से। इसके लिए एक रेफरेंडम पास हुआ जो जिसका 18 सितंबर 2014 was Scotland vote to remain part of the United Kingdom with 55% voting. अब यहाँ पर क्या हुआ, एक रेफरेंडम पास हुआ जिसका रिजल्ट 18 सितंबर 2014 को ही आया। अब उसमें जब वोटिंग हुई तो बहुत सारे जो लोग थे वो चाहते थे कि हम यूके का पार्ट रहे और बहुत सारे लोग जो नहीं चाहते थे कि हम यूके का पार्ट रहे। तो अब जो चाहते थे कि हम यूके का पार्ट रहे और ये चाहते थे कि सेपरेशन नहीं हो, सेपरेशन नहीं हो, उसके फेवर में थे 55 और जो चाहते थे सेपरेशन हो उसके फेवर में थे 45%। तो ज़्यादा वोटिंग उसको मिली कि सेपरेशन ना हो, इसीलिए जो है स्कॉटलैंड अभी भी यूके का पार्ट है, ठीक है। तो ये था हमारा यूके कि यूनाइटेड किंगडम है क्या, यूनाइटेड किंगडम किंगडम में जो ये सारी जो कंट्रीज़ हैं वो। अब ब्रेग्जिट क्या है, अब ब्रेग्जिट ये हुआ कैसे अलग हमारे ईयू से। अब ईयू यूनाइट यूनाइटेड किंगडम इससे अलग क्यों हुआ यूके, ठीक है। ईयू में पहले जो है 28 कंट्री थी, अब क्योंकि एक कंट्री जो कि है यूनाइटेड किंगडम यूके, इससे क्या हो गई, इसको छोड़ दिया, तो अब कितनी बची कंट्री हमारी, 27 कंट्रीज बची हैं, ठीक है। अब ऐसा क्या कारण था कि यू ईयू जो है ईयू से ये अलग होना चाहता था, तो इसके बहुत सारे कारण हैं। अब ये हम बात करेंगे कि स्टार्टिंग कैसे हुई। तो एक रेफरेंडम 1975 यानी कि सबसे पहले ही जो ये चाहता था कि यूके इससे अलग हो जाए, लेकिन जब वहाँ पर रेफरेंडम पास हुआ तो वोट हुए, वोट में जो है बहुत सारे लोग जो हैं इसके अगेंस्ट थे कि हम ईयू से सेपरेट होना चाहते हैं, जिसकी वजह से ये यूके उस समय इसका पार्ट रहा। आफ्टर थर्टी ईयर यानी कि 2000 के अप्रॉक्स बहुत सारी प्रॉब्लम इसको फिर वापस ये फेस करने लगा और उसके बाद फिर से एक रेफरेंडम पास हुआ कि हम फिर से इसके साथ अलग होना चाहते हैं, ठीक है। इसमें जो एक पार्टी जो उभर कर सामने आई या थी कंजर्वेटिव पार्टी प्रोमिसेस। इस पार्टी ने यूके में प्रॉमिस किया कि अगर मेरी जो सरकार आएगी तो हम क्या करेंगे, ईयू से सेपरेट हो जाएंगे, ठीक है।
तो अब ये डिसाइड हो गया और कंजर्वेटिज्म पार्टी धीरे धीरे आगे बढ़ती गई और उसने बहुत सारे जो है प्रचार, बहुत सारी एडवर्टीजमेंट की और उसके बाद वो जीत गई और उसके बाद उसने क्या करा, ईयू से सेपरेशन कर लिया। ठीक है, ईयू अब क्यों करा, इसके पीछे जो रीजन था, EU charges billion of pound a year in a membership for little return. अब ये बहुत सारे जो है यूके से चार्जेस करता था, जो उसकी जो चार्जेस फीस थी वो बहुत सारी थी एज ए बिलियन पाउंड, लेकिन जो उसको रिटर्न मिलता था वो बहुत कम मिलता था। टू मच रेड टैप्स। अब रेड टैप का मतलब है यहाँ पर बहुत सारी डॉक्यूमेंटेशन होती थी, जो ईयू के रूल्स थे वो सारी कंट्रीज को मानने पड़ते थे, सारी चीज़ें थी, ठीक है। और ये बहुत सारे अगर कुछ इम्प्लीमेंट कराना है तो उसके लिए बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशन थे, ये यूके को पसंद नहीं था, ठीक है। अब ये सारी चीज़ें तो होती रही, लेकिन 2015 में जो रिफ्यूजीज क्राइसिस हुआ उसने बहुत बड़ा इम्पैक्ट डाला यूके पे। अब ये क्या था, रेफ्यूजी क्राइसिस बेसिकली क्या था, ठीक है, यहाँ पर बहुत सारे जो लोग थे उनको वहाँ की ईयू ने डिसाइड किया हर एक कंट्री को कुछ प्रोपोर्शन ऑफ मेंबर उन लोगों को जो है अपनी कंट्री में रखना होगा, लेकिन बहुत सारी कंट्री इससे एग्री नहीं थी। ईयू भी उनमें, यूनाइटेड किंगडम भी उनमें से एक था, ठीक है, वो एग्री नहीं था। तो वहाँ पर इन लोगों ने डिसाइड किया कि अब हम इससे बिल्कुल ही अलग हो जाएंगे, सेपरेट हो जाएंगे। Every country has a take a fix number of refugee within the country to proportion of their population, ठीक है, ये उसने क्या कर दिया, एक रूल पास कर दिया। अब ये कंट्रीज को जो है पसंद नहीं था, इसलिए जो है ये भी एक बहुत बड़ा मेजर कारण रहा ब्रेग्जिट का। EU is a more powerful, EU जो है बहुत ज़्यादा पावरफुल हो गया था, ठीक है, और ये कुछ कंट्रीज में क्या कर रहा था अगेंस्ट, कुछ कंट्रीज के क्या हो गई थी अगेंस्ट हो गई थी कि हमें ये चीज़ें पसंद नहीं है और हम इससे सेपरेट होना चाहते हैं। लेकिन उनमें से बहुत सारी चीज, बहुत सारी कंट्री को जो है नेगोशिएट कर लिया ईयू ने, लेकिन जो यूके है उसे नेगोशिएट वो नहीं कर पाए, इसलिए ये ब्रेग्जिट हो गया। ब्रेग्जिट का मतलब है ब्रिटेन एंड एग्जिट, यानी ब्रिटेन का एग्जिट होना, वहाँ से उसको लीव होना, यानी कि अलग होना, ठीक है, एग्जिट होना, that is Brexit. तो Brexit on June 23rd, 2016, the Brit-, the United Kingdom vote to leave the European Union. It could take 2 years to negotiate the term of to exit. Some EU member asked for earlier withdrawal. The uncertainty dependent business growth for a companies that operate in EU. अब बेसिकली ये क्या था, बहुत सारा टाइम से नेगोशिएट करने की कोशिश कर रहे थे कि ठीक है आप मतलब रह सकते हो पार्ट ये वो, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। आखिरकार वो एग्जिट हो गया थर्टी फर्स्ट जनवरी 2020 को। जो वोटिंग हुई, वोटिंग का रिजल्ट ये आया कि फिफ्टी वन परसेंट जो लोग थे वो चाहते थे इससे अलग होना और 48% जो चाहते थे ईयू से अलग नहीं होना। तो जो है ज़्यादा चांस, जो ज़्यादा पॉपुलैरिटी थी, नंबर ऑफ वोट ज़्यादा थे, वो येस के, येस पे थे, इसलिए जो है ये ब्रेग्जिट हो गया, ये अलग हो गया ब्रिटेन ईयू से।
ASEAN, Association of South East Asian Nation, Association of South East Asian Nation, ASEAN. The Association of South East Asian is a regional grouping that prom-, promote economic, political and securities cooperation among its 10 member. अब इसमें क्या है, ये 10 मेंबर्स हैं, सारी कंट्रीज हैं, Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, म-, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, ठीक है, थाईलैंड, वियतनाम, ठीक है, ये सारी क्या है, कंट्रीज हैं जो इसके मेंबर्स हैं एशियन के। अब एशियन की हिस्ट्री क्या है, तो पहले हम एशियन समझते हैं कि एशियन क्यों इस्टेब्लिश हुआ। तो जब हम बात करते हैं सेकेंड वर्ल्ड वॉर की, जब हो रहा था या उससे कुछ पहले जब लक्षण दिखे कि अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर की स्थिति है, तो देखा गया कि साउथ ईस्ट जो मेंबर थे वहाँ के साउथ एरिया के, अब उनके पास क्योंकि वहाँ पर वर्ल्ड वॉर वन हो चुका था और वर्ल्ड वॉर टू होने वाला था और वर्ल्ड वॉर टू चल रहा था, तो before and during the second world war the south east region of area Asian suffered economic and political. अब उस टाइम पर वो क्या कर रहा था, साउथर्न जो एरिया था वो इकोनॉमिकली बहुत ही ज़्यादा सफ़र कर रहा था। वहाँ पर देखा गया कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा पॉवर्टी है, ठीक है, और इकोनॉमिक बैकवर्डनेस है। अब वो इकोनॉमिकली इतने ग्रोथ नहीं कर पा रहे थे, जिस वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम को वो फेस कर रहे थे। After end of the second, uh, end of world war second problem of nation building, वो आपस में नेशन बिल्डिंग की प्रॉब्लम हो रही थी उन्हें, पॉवर्टी की, इकोनॉमिक बैक-, बैकवर्डनेस की, ठीक है। और उसके बाद क्या हुआ, अब इनके साथ इतनी सारी प्रॉब्लम हो रही थी तो इन्होंने क्यों ना सोचा कि हम आपस में एक ग्रुप बना लें, एक ग्रुप बना लें या एक ब्लॉक बना लें, ठीक है। क्या करें, आपस में ब्लॉक या ग्रुप बना लें, ब्लॉक को ही हम ग्रुप बोलते हैं कि एक ग्रुप बना लेना, ठीक है। तो एक ब्लॉक बना लें जिसके थ्रू हम आपस में ट्रेड कर सकें और अपने इकोनॉमिक लेवल को थोड़ा सुधार पाएँ और उसको, अ, जो है ग्रोथ कर पाएँ। तो जब कोल्ड वॉर हुआ, during cold war to pressure to choose USSR, the Union of Soviet Socialist Republic and USA, United State of America, if they choose one of them the conflict. अब ये क्या हुआ, अब इसके बाद जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद देखा कोल्ड वॉर हुआ, कोल्ड वॉर में इनके पास ऑप्शन था कि ये या तो यूएसएसआर को चुने या यूएसए को चुने। तो अब अगर ये इनमें से किसी को चुनते तो एक तो ये अपने ही प्रॉब्लम बहुत सारी फेस कर रहे थे, कन्फ्लिक्ट्स इनके बीच हो जाते आपस में कंट्रीज के बीच, क्योंकि ऑलरेडी इकोनॉमिक लेवल इनका अच्छा नहीं चल रहा था, पॉवर्टी फेस कर रहे थे। तो इस बीच इन्होंने सोचा हम इससे अलग रहते हैं और अपना एशियन जो है वो क्रिएट करते हैं और आपस में ट्रेड करते हैं, ठीक है। ये इनका एग्रीमेंट हुआ। अब इस एग्रीमेंट में जो इनके मेन तीन पिलर थे, तीन पिलर थे। 2013 ASEAN agree to establish on Asian community having three to three pillars. अब तीन पिलर्स कौन कौन से थे? पॉलिटिकल सिक्योरिटीज कम्युनिटी, ठीक है, और सेकंड जो था हमारा इकोनॉमिक कम्युनिटी, थर्ड था हमारा सोशो कल्चर कम्युनिटी। अब फर्स्ट हमारा पॉलिटिकल सिक्योरिटी कम्युनिटी। अब ये क्या करता है? पीस को प्रमोट करता है कि हम शांति को प्रमोट करेंगे, कॉर्पोरेशन को प्रमोट करेंगे, आपस में मिलकर हम क्या करेंगे, ट्रेड करेंगे विदाउट बैरियर्स, ठीक है, विदाउट बैरियर्स, बिना किसी बैरियर के आपस में ट्रेड करना, कॉरपोरेशन को प्रमोट करना, पीस को प्रमोट करना। इकोनॉमिक में हम क्या करेंगे, एक कॉमन मार्केट प्रमोट करेंगे कि एक कॉमन मार्केट होगी जहाँ पर इजीली ट्रेड किया जा सकता है, ठीक है। सोशो कल्चर कम्युनिटी, हम अपनी हमारे कल्चर को रिप्रेजेंट करेंगे, हमारे कल्चर को जो है, हमारी लैंग्वेजेस को, ठीक है। तो ये क्या करा इसने, पर्टिकुलर सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए एशियन को पूरी तरह से आगे बढ़ सके, इसको प्रमोट के ये एग्रीमेंट बनाया। अब इसकी जो दस कंट्री जो इसके मेंबर्स हैं, ठीक है, प्लस जो है टू इसकी ऑब्जर्वर कंट्रीज हैं, वो है Papua New Guinea and Timor Leste है, ठीक है। ये दो है जो है इसके ऑब्जर्वर नेशंस हैं एशियन के। अब एशियन का हेडक्वार्टर जो एग्जाम में पूछ लिया जाता है जकार्ता इंडोनेशिया में, और ये स्टैब्लिश हुआ था आठ अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ में बैंकॉक में, 1967 में ये स्टैब्लिश हुआ था। इसके फाउंडर मेंबर्स जो थे नेक्चुअर रामोस, अब्दुल रज़ाक, ठीक है, Hussein Adam Malik and S Raj Rajaratnam and Thaman खो, खोमनन। और इसका प्रेसिडेंट जो है वो है हसनाल बोलकिया, ठीक है। इसकी नेशनैलिटी है बुर्निया, और इसका जो मेन मोटो है वो है one nation one identity and one community, यानी एक नेशन एक आइडेंटिटी और एक कम्युनिटी, ठीक है। The ASEAN declare the state that the aims of aims and purposes of the association members. तो इनके क्या जो थे एम्स थे और पर्पसेस थे, to to accelerate economic growth, social progress and culture development in region, ठीक है। अब इनका क्या था मेन बात कि जो इकोनॉमिक लेवल है वो उनका ग्रोथ हो, इकोनॉमिक लेवल, ठीक है, और ये ज़्यादा से ज़्यादा प्रोग्रेस कर सकें और इनकी डेवलपमेंट ज़्यादा से ज़्यादा हो, आपस में ये फ्रीली ट्रेड कर सकें, फ्रीली ट्रेड कर सकें, जिस वजह से वो इकोनॉमिक सोशल प्रोग्रेस कर सके, कल्चरल डेवलपमेंट हो इनका, ये सारे इनके जो थे एम्स थे। To promote regional peace and stability through abiding respect for justice and the rule, rule of law in relationship among the countries in the, ठीक है, ये आपस में क्या करें, ट्रेड को, पीस को, इन सबको प्रमोट कर सकें। फंडामेंटल कुछ प्रिंसिपल है, mutual respect to Independence, sovereignty, equality, territorial integrity and national identity of all nation. मतलब ये आपस में एक दूसरे की कंट्री की रिस्पेक्ट करें, उनकी इंटीग्रिटी को, ठीक है, उनकी इक्वालिटी को, इन सबको आपस में भी जो है रिस्पेक्ट करें। The right of every state to lead the nation existent free from external interference, subversion of coercion, ठीक है। तो ये आपस में भी जो है एक दूसरे से जो है वो फ्रीली वर्क कर सकते हैं और इस सबसे जो है इनकी आपस की जो कंट्रीज़ हैं एक दूसरे की क्या करेंगे, रिस्पेक्ट करेंगे, ठीक है। Non interference in the internal affair of one another, ठीक है। और इसमें कोई इंटरफेरेंस नहीं होगी अगर ये आपस में कुछ अपने रूल्स रेगुलेशन कर रहे हैं अपनी पर्टिकुलर इंटरनल जो भी इनकी कंट्रीज होगी उनमें, ठीक है। तो that is ASEAN. SAARC, South Asian Association for Regional Cooperation. The South Asian Association for Regional Cooperation SAARC is the regional intergovernmental organization and geopolitical union to states in South Asian. अब ये कुछ दस, आठ कंट्रियों से मिलकर ये बना है सार्क। पहली है अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका। तो इन सारी कंट्रियों ने मिलकर क्या करा, एक सार्क का इस्टेब्लिश किया। अब ये सार्क इस्टेब्लिश बेसिकली क्यों हुआ, इन्होंने सोचा कि हम जो अपनी नाइबर्स कंट्रीज़ हैं उनके साथ मिलकर एक ग्रुप क्रिएट कर लेते हैं, एक ब्लॉक बना लेते हैं जिसमें हमारी कंट्री में जो होगा वो बैरियर्स जो है उसे हम क्या करेंगे, रिमूव कर देंगे और फ्रीली क्या करेंगे, आपस में ट्रेड कर सकते हैं, जिससे इकोनॉमिक लेवल पे हमारी कंट्रीज़ जो हैं वो ग्रोथ कर सके और हमारी कंट्रीज़ की जो है वेल्थ जो है वो इंक्रीज़ हो सके अनदर कंट्रीज़ के सामने, क्योंकि हाँ, ये सारी कंट्रीज़ जो हैं डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं। अब इनको ज़रूरत थी कि एक ये ग्रुप बनाए, नहीं तो डेवलप कंट्री जो थी वो इन पर पूरा पूरा क्या करती, इनको पूरे अपने अपने अंडर कर लेती। तो ऐसा ना हो, इसके लिए डेवलपिंग कंट्रीज़ ने क्या करा, आपस में मिलकर एक ग्रुप क्रिएट करा और उस ग्रुप में अपना फ्री ट्रेड वर्क करने लगे, जिससे उनकी इकोनॉमिक लेवल पे ग्रोथ हो और वो डेवलपिंग से डेवलप कंट्री में कन्वर्ट हो सके। अब इसकी जो है ऑब्जर्वर कंट्रीज जो हैं वो है nine, Australia, China, European Union, Iran, Japan, Republic Korea, ठीक है, म्यांमार, मसूरी और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। तो ये जो है नाइन जो है हमारी ऑब्जर्वर कंट्रीज हैं। और इसके जनरल सेक्रेटरी जो हैं इसलाला रोवान रेकोन जो है श्रीलंका के हैं ऑफिसर, और जो ये बने हैं एक मार्च 2020 में। इसका हेडक्वार्टर है काठमांडू, नेपाल में। बेसिकली एग्जाम में पूछ लिया जाता है। स्टैब्लिश हुआ कब हुआ था, आठ दिसंबर 1985 में, ढाका, बांग्लादेश में। इसके ऑब्जेक्टिव क्या थे, to promote welfare of the people of South Asia and improve the quality of life. तो इसका बेसिकली ये ऑब्जेक्टिव था कि हम जो आपस में हैं जो है ट्रेड को प्रमोट करें, जो क्वालिटी इंप्रूव करें, ठीक है, और वेलफेयर को जो है बढ़ाएं। To accelerate economic growth, social progress and cultural development in the region and to provide individual the opportunity to live in dignity and realize their full potential, कि आपस में कंट्रीज जो है फुल्ली डिग्निटी के साथ जी सकें और जो इकोनॉमिक जो लेवल है उनका वो ग्रोथ हो सके। इसके कुछ प्रिंसिपल थे, territorial integrity, political independence, non interfere internal affairs in the member of mutual benefit. तो बेसिकली ये था कि सार्क में जब हम आपस में जो एक दूसरे की क्या करें, ट्रेड करें और इजीली क्या कर सकें, एक दूसरे की कंट्री में जो इंटरनल है वो ज़्यादा से ज़्यादा इंटरफेयर ना करें, हम सिर्फ आपस में जो ट्रेड है वो ईजिली कर सकें और हम इकोनॉमिक लेवल पे ग्रोथ कर सकें, जिससे कॉम्पिटिट कर सकें और इसकी वेल्थ को भी इंक्रीज कर सकें। तो ये था हमारा सार्क का motto. North American Free Trade Agreement NAFTA. The North American Free Trade Agreement was an agreement signed by Canada, Mexico and United States that created a trilateral trade bloc in North American. अब बेसिकली यहाँ पर तीन कंट्रियों ने आपस में मिलकर क्या करा, ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया और इसको नाम दिया नाफ्टा। अब इसका NAFTA North American Free Trade Agreement इसका नाम मिल पड़ा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या था, ये बेसिकली क्यों स्टार्ट हुआ, अब यहाँ पर बहुत सारी जो नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज थी ये चाहती थी कि हम अपने कुछ सेक्टर्स को क्या कर सके, बचाव कर सके उनका, जिससे कि बाकी सारी कंट्रीज आके यहाँ पर उसको एक्वायर ना कर सकें। तो इन कंट्रीज़ ने आपस में मिलकर क्या करा, को ट्रेड कर लिया, जिससे इंपोर्ट टैरिफ और बैरियर्स को हटाकर ईजिली ट्रेड किया जा सके। तो ये ऐसे बना हमारा नाफ्टा। अब नाफ्टा जो है इसका नाम जो है अब चेंज हो चुका है, इसका नाम हो गया यूएसएमसीए, ठीक है। In September 2018, the United States, Mexico, Canada reached an agreement to replace NAFTA with the United States Mexico Canada Agreement USMCA. से इसे क्या कर दिया गया, रिप्लेस कर दिया गया। And all three countries had rectified by it March 2020. ये 2020 तक रेक्टिफाई हो जाएगा। NAFTA remained in force until USMC was implemented. ठीक है, जब तक ये इम्प्लीमेंट नहीं होता तब तक सिर्फ नाफ्टा रहेगा, उसके बाद ये उसकी जगह ले लेगा। इसमें जो तीन कंट्रीज थी ये है हमारी कनाडा, मैक्सिको और यूनाइटेड स्टेट्स, ठीक है। अब हम देख लेते हैं यहाँ पर the the North American Free Trade Agreement NAFTA sign जो किया था Prime Minister Brian Mulroney and Mexican President Carlos Salinas and US President George H W Bush. Establish हुआ था ये 1 जनवरी 1994 को। इसका हेड हेडक्वार्टर है the secretaries is located in separate nation Mexico City Mexico और ओटावा कनाडा में और वाशिंगटन डीसी में है। तो यहाँ पर सेपरेट तीनों के हेडक्वार्टर्स हैं। पर्पस था नाफ्टा का, NAFTA purpose was encourage economic activity among North American Trees three major economic powers Canada and the US, the Mexico, इन तीनों को क्या करना, इंकरेज करना और इनकी इकोनॉमिक जो लेवल है उसको और इंक्रीज करना, इकोनॉमिकली तौर पे इसको बहुत पावरफुल बनाना। Proponent the agreement believed that it would be benefit three nation involved the promotion free, free trade and lower tariff among Canada maximum. अब ये क्या कर सके, फ्रीली ट्रेड कर सके और जितने भी बैरियर्स हैं उनको क्या कर सके, हटाया जा सके, रिमूव किया जा सके, फ्रीली ट्रेड हो सके एक दूसरे की कंट्री में। ठीक है, ये था इसका मोटिव नाफ्टा का। United State Mexico Canada agreement USMCA। अब United State Mexico Canada agreement USMCA। अब यूएसएमसीए से पहले हमें जानना होगा कि नाफ्टा, अब नाफ्टा में बहुत सारी जो है प्रॉब्लम्स थी। अब नाफ्टा में क्या था कि एक कंट्री जो कि सपोज मैक्सिको है, मैक्सिको में चाइना या अदर कंट्री क्या करती है, आके यहाँ से प्रोडक्ट लेती है या यहाँ पर आकर इंपोर्ट करती है, तो ये इजीली क्या होता है, तीनों कंट्रीज में क्या होता है, सर्कुलेट हो जाता है और वो तीनों कंट्रियों में सेल होने लगता है, क्योंकि इनका जो एग्रीमेंट है नॉर्थ अमेरिकन एग्रीमेंट, इसके अकॉर्डिंग ये क्या होगा, फ्रीली ट्रेड होगा। अब जो है यूएसए ऐसा नहीं चाहती थी, ठीक है, तो इसके लिए एक ऐसा क्या किया गया, यूएसएमसीए आया। यूएसएमसीए में बहुत सारी कंडीशंस को रखा गया। अब यहाँ पर car sold under NAFTA North American free trade system must be North American, the regional content minimum rise 75% from the current 62%। अब जो है हमारा डोनाल्ड ट्रंप जो चाहते थे कि यूएसएमसीए एप्लीकेबल हो, क्योंकि वो नहीं चाहते थे चाइना का जो मटेरियल है वो ज़्यादा से ज़्यादा इनकी कंट्री या जो इनसे एसोसिएटेड है उन कंट्रीज़ में सप्लाई हो, ठीक है, उसके लिए इन्होंने यूएसएमसीए को मान्यता दी और इसके लिए इन दोनों कंट्री को एग्री कर लिया। अब यहाँ पर पहले जो 62.5% होता था, अब इन्होंने कहा कि जो 75% है वो उसके कंपोनेंट जो है वो अमेरिका में ही बनेंगे, ठीक है। तो अब इससे क्या बेनिफिट हो गया, इससे बेनिफिट हो गया कि वो जो नॉर्थन अमेरिका है वहीं पर ये सारी चीज़ें बनेंगी। There will be a new requirement that at least 40% of certain, uh, content will be made by worker earning US dollar 16, यानी कि अगर अब जो मैक्सिको है, मैक्सिको में बेसिकली कंपोनेंट वगैरह ये सारी चीज़ें बनती थी, तो अब यहाँ पर जब इंक्रीज़ हो गया तो उन्होंने सोचा उनका और बेनिफिट हो गया, लेकिन यूएस ने एक कंडीशन की कि वहाँ के जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं उनको कम से कम आपको सिक्सटीन डॉलर पर आवर पे करने पड़ेंगे अगर वो वहाँ पर वर्क करते हैं। तो ये कंडीशन के साथ ये डील फाइनल हुई। New deal give American farmers tariff free access to 3.6% Canada dairies market. तो डेयरी मार्केट में उसका एक्सेस हो गया 3.6% से, ये भी कंडीशन इसमें हुई। Canada and Mexico went into the trade deal with a frusting 25% on steel and United State 10% on aluminium. अब यहाँ पर जो है जो हमारे ट्रंप जी थे उन्होंने कहा कि हम वैसे तो फ्री ट्रेड होगा, लेकिन हमारी जो कुछ कंडीशंस हैं, यानी कि स्टील और एल्यूमिनियम, इस पर जो हमारे टैक्सेस हैं वो आपकी कंट्रीज़ को भी पे करने पड़ेंगे, यानी कि 25% जो देना पड़ेगा वो देना पड़ेगा, और स्टील पर और 10% हमारा जो है एल्यूमिनियम, इस पर आपको जो है ड्यूटी पे करनी ही होगी। दोज टैरिफ स्टे एग्जिस्टली जो वो है अभी वो एग्जिस्ट करेंगे, वो टैरिफ जो है वो नहीं ख़त्म होंगे यूएसएमसीए के आने से। If a USMCA signatory entered free trade negotiated negotiation with the non market country it must notify अंदर। अगर कोई कंट्री ये तीन कंट्री के अलावा कोई बाहर की कंट्री आकर इनसे आपस में ट्रेड करती है तो पहले यूएसएमसीए के तहत इन्हें पहले से ही बताना पड़ेगा कि हाँ हम इस कंट्री से ट्रेड करने वाले हैं, ठीक है, ये इस, और बताना पड़ेगा एडवांस में। Partner in advance must let those partner review the new point those their other countries too much, to may serve six month before notice that they plan to exit. तो इन्हें बताना पड़ेगा, उसके बाद ये दो जो है आपस में रिव्यू करेंगे, पॉइंट्स देखेंगे कि इनके लिए सुटेबल है कि नहीं है। अगर इनको अच्छा नहीं लगेगा तो कम से कम सिक्स मंथ का जो है इन्हें प्रायर जो है नोटिस देना पड़ेगा, उसके बाद ही यहाँ से एग्जिट हो सकते हैं, ठीक है। यूनाइटेड स्टेट मैक्सिको कनाडा, अब ये जो साइन हुआ था तीस नवंबर नाइन टू थाउजेंड एटीन को हुआ था, दस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को इसको रिवाइज किया गया, ठीक है, और ये इफेक्ट में आया एक जुलाई दो हज़ार बीस में। इसका जो एक्सपीरियंस है अप-, अपॉन ये कब होगा एक्सपायर, ये बेसिकली सोलह साल बाद क्या होगा, सोलह साल बाद इसे रिन्यू किया जाएगा, देखा जाएगा कि इसको अब आगे कंटिन्यू रखना है कि नहीं है, अदरवाइज ये क्या होगा एक्सपायर हो जाएगा। इसकी लोकेशन है ब्यूनस एरियाज अर्जेंटीना, ठीक है, यहाँ पर। और इसका ड्राफ्ट तैयार हुआ था तीस सितंबर दो हज़ार अठारह को। इसकी condition three month after notification of each state that all internal procedure have been complete, तीन महीने में ये नोटिफाई हो गया था। इसकी लैंग्वेज जो है इंग्लिश, स्पेनिश एंड फ्रेंच। तो ये था हमारा पूरा यूएसएमसीए। इसके जो तीन मेंबर हैं वो यही हैं, कनाडा, मैक्सिको, यूनाइटेड स्टेट, ठीक है। ये था हमारा पूरा यूएसएमसीए, United State, Mexico, Canada and agreement. So friends, video अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। आप हमें Telegram group, Facebook page, Instagram और हमारे ब्लॉगर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी।